Good morning class third How are you? I hope you all are fine Okay So let's start your exercise What is the previous exercise? आपकी previous exercise कौन सी थी? हम लोगने क्या पढ़ा था? कल तो देखते हैं कि हम लोगने कल क्या पढ़ा था? हम लोग पढ़ रहा थे कि numbers को हम number name कैसे लिखते हैं पढ़ रहे थे ना number name हम किस तरीके से लिखते हैं या आपको मैंने numbers बहुत सारे लिखवाए भी थे अब फिर नीचे आपके page number 14 है जो exercise आपके 2B exercise 2B उसमें आपको क्या लिखें? कुछ और numbers भी लिखें मैंने आपको question number 11 का 30 number page का आपको question करा था आप page number आप क्या करेंगे? page number 14 लिखेंगे क्या है write the number names write the number names लिखेंगे hundred and thousand तो आप इसी तरीके से numbers को जो आपके उपर place लिखेंगे उसी तरीके से बोलेंगे जैसे thousand लिखा तो क्या बोलेंगे? 2000 क्या बोलेंगे? 2000 पिर आपका hundred लिखा है 600 पिर आप 87 तो डारेक्ट बोल सकते हैं तो आप क्या बोलेंगे? 87 तो यह आपका number हो अब इसी तरीके से second question क्या लिखा है 3651 3651 देखी क्या लिखा है इस तरीके से वहां भी one stance hundred thousand हो गया तो यहां पर क्या हो जागा? 3000 3000 600 51 क्या हो गया? 3651 देखी आप देखी नेक्स कोशन 9734 इसको हम क्या लिखेंगे देखी इसको हम क्या लिखेंगे फिरसे भाई 9 के प्लेस का है 1000 प्लेस तो क्या बोलेंगे? 9,734 इस तरीके से हम नंबर्स को बोलेंगे ओके? देखी आपका दूसर नंबर क्या लिखा है? 7308 क्या लिखा है? 7308 तो इसको मैं क्या बोलूंगी? 7308 क्या बोलेंगे? 308 08 को क्या पढ़ेंगे? 8 पढ़ेंगे तो 8 लिख दिया देन आप क्या लिखेंगे? 5716 5716 5716 5000 5000 700 16 16 अपन क्या लिखनेंगे? 16 तो यह आपके कुछ questions हो गए अब आप क्या करेंगे? घर में कुछ questions को try करेंगे किस तरीके से हम questions को कर रहे हैं? किस तरीके से हम सारे questions हम solve करेंगे तो यहां फिर से देखे एक पर क्या है? आपका जो number लिखा हुआ है उसमें क्या है? कि 2,687 2,687 then 3,651 9,734 7,8 308 5,716 5,716 तो यह आपकी numbers है इस तरीके से आप क्या करेंगे? क्या क्या करेंगे तो आप कल देखेंगे किस तरीके से हमें homework करना है अगर आपको नहीं समझ मैं करेंगे तो दुबारा समझा दिए क्या है क्या है